अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि zee entertainment एंटरप्राइज का शेयर बहुत ही तेज़ी से बढ़ने लगा। लगभग 11 परसेंट की ग्रोथ आप इधर क्लियरली देख सकते हैं। जो स्टॉक हिलता भी नहीं था, आज सीधा 11 परसेंट की ग्रोथ क्यों कर चुका है, इसके बारे में जानेंगे। मैं ये बात बहुत अच्छे से जानता हूँ कि बहुत सारे इन्वेस्टर ऑलरेडी न्यूज़ को जानते हैं, लेकिन हम इसको थोड़ा डिटेल में समझेंगे और इस न्यूज़ से कंपनी को कितना बड़ा फ़ायदा आने वाले टाइम में हो सकता है उसको भी देखेंगे। एक बार आप इधर कंपनी का वॉल्यूम चेक करिए। मैं हूं मनी कंट्रोल प्रो पे, मैंने zee entertainment लिमिटेड का जो स्टॉक है खोला हुआ है। मैं थोड़ा सा नीचे चलूँगा तो मेरे सामने देखने को मिलेगा वॉल्यूम। लगभग 10 करोड़ के आसपास का वॉल्यूम आपको क्लियरली इधर देखने को मिल रहा है। बहुत बड़ा वॉल्यूम है, अच्छा खासा आपको इधर परसेंटेज देखने को मिला है आज, जो कि बहुत अच्छी बात है। नाउ अब डिस्कस करते हैं कि भाई बेसिकली न्यूज़ क्या है, उसके बाद हम ये भी समझेंगे कि भाई इस न्यूज़ से कितना बड़ा इम्पैक्ट कंपनी के शेयर प्राइस पे पड़ रहा है, और ये भी देखेंगे कि भाई और कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा और कौन-कौन सी न्यूज़ है, इन्वेस्टर ट्रेडर किस तरह से इसको अब देख रहे हैं, इन सब पे हम चर्चा करेंगे। अभी आप देखेंगे तो नीचे मल्टीपल आर्टिकल्स पब्लिश हो गए हैं, ज़्यादातर आर्टिकल 10 मिनट 15 मिनट पुराने ही हैं। और मैं एक article C N B C T V का ये वाला आर्टिकल खोल लेता हूँ जो कि 29 मिनट पुराना है। सिंपली मैं क्लिक करूँगा तो मेरे सामने अपडेट खुल जाती है। और अब हम इधर ध्यान से समझते हैं कि भाई बेसिकली बात क्या है। I know guys आपको ऑलरेडी पता है, लेकिन फिर भी इसको आप थोड़ा ध्यान से समझिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट अपडेट है। क्लियरली लिखा है कि भाई zee entertainment के शेयर में तेज़ी दिखाई गई है और जब कंपनी ने सोनी इंडिया के साथ एक समझौता की घोषणा की है। सोनी इंडिया के साथ अब एक समझौता हो चुका है और इस समझौता के तहत दोनों कंपनी अब आपसी विवाद को समाप्त कर देंगी। इनके कुछ आपसी विवाद चल रहे थे, कानूनी कार्रवाई चल रही थी दोनों कंपनीज के ऊपर, वो दोनों ही आपस में मिलकर सुलझा लेंगी। एक दूसरे के खिलाफ जो भी दावे किए गए थे वो अब ये दोनों वापस ले रहे हैं। इससे कहीं ना कहीं दोनों कंपनीज के पैसे भी बचेंगे और इसी वजह से हम कह सकते हैं कि zee entertainment के शेयर में लगभग 15% तक की वृद्धि भी हुई है, यानी 15% तक ये स्टॉक तेज़ी से ऊपर की तरफ बढ़ा है, जो आप इधर स्क्रीन पे देख सकते हैं। बाकी गाइज हम ये भी कह सकते हैं कि भाई जी और सोनी इंडिया ने लगभग 10 बिलियन का जो मर्ज है उसको समाप्त करने का निर्णय ले लिया है और सभी जितने भी संबंधित कानून कार्रवाई थे, जो दावे थे, जो हर्जाने थे, यानी जो डेट पे करना था, उन अन्य खर्चे उन सबको समाप्त करके दोनों ने सहमति बना ली है। और दोनों company Singapore international optic centre से जो केस चल रहा था, या हम बोले एन सी एल टी यानी कि नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल से जितने भी केस चल रहे थे, उन सब में जितने भी दावे हैं वो सारे वापस ले लिए हैं। कहने का मतलब साफ है।
दोनों कंपनीज की अब साझेदारी हो गई है। अब कोई दिक्कत नहीं है दोनों कंपनी को, किसी भी कंपनी को, किसी किसी भी कंपनी से। अब सबसे बड़ी बात यह है कि भाई फिर zee entertainment इतनी तेज़ी से बढ़ा क्यों, क्या फ़ायदे हैं इस अपडेट के आने से और क्यों zee entertainment में ये तेज़ी हमें देखने को मिले? क्या वाकई में ये सिर्फ एक न्यूज़ का बॉम्ब है, जैसे न्यूज़ आती है कोई बड़ी एकदम बॉम्ब की तरह स्टॉक फटता है और फिर से वो अपने नीचे आ जाता है, क्या वाकई में कुछ चीज़ें हमें बदलती हुई देखने को मिल सकती हैं? तो मैं कुछ पॉइंट्स रखूंगा जो मुझे लगता है कि भाई इस न्यूज़ के बाद ये ये बदलाव हमें कंपनी में देखने को मिलेंगे, जिससे ओवरऑल कंपनी की ग्रोथ होगी, ओवरऑल कंपनी के स्टॉक पे भी फ़ायदा होगा। सबसे पहली बात तो यही निकल के सामने आती है कि भाई कंपनी अब जो कानूनी विवाद है उसका समाधान हो चुका है और इस समझौते के तहत हम कह सकते हैं कि सभी कानूनी दावे या जो मुकदमे हैं वो वापस लिए जा रहे हैं, जिससे कंपनी की जो कानूनी झगड़े हैं उनसे कंपनी को राहत मिलेगी और भविष्य में अब कंपनी इन चक्करों में नहीं पड़ेगी और अपना पूरा फोकस सही काम में लगाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा मुझे लगता है पर्सनली। बाकी हम ये भी कह सकते हैं कि जो इन्वेस्टर्स हैं जो इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, जो आज काफ़ी अच्छी बजिंग भी दिखा रही हैं और यहाँ पर हमें वो देखने को भी मिल रहा है कि भाई काफ़ी बड़ी क्वांटिटी बाइंग और सेलिंग में चली गई है। तो इससे भी हमें ये लग रहा है कि भाई जो निवेशक है उनका विश्वास बढ़ चुका है। आप इधर देख सकते हैं मार्केट डेप्थ के अंदर सेलिंग क्वांटिटी लगभग 10 लाख के आसपास है और जो बाय क्वांटिटी है लगभग तीन लाख बानवे हज़ार के आसपास है। अभी भी बायर्स कम है, सेलर्स ज़्यादा हैं, बट हम ये कह सकते हैं कि निवेशकों का विश्वास इस न्यूज़ के बाद मुझे ऐसा लगता है कि बढ़ना चाहिए। बट देखो गाइस, कुछ कह नहीं सकते, मार्केट का सेंटीमेंट है, कभी भी बदल सकता है और एक ये रीज़न हो सकता है कि भाई शेयर प्राइस इस वजह से भी बढ़ा है। दूसरा, जो कंपनी को 90 मिलियन डॉलर्स के हिसाब में बात करें तो 90 मिलियन की जो संपत्ति फीस थी या हम बोले जो हर्जाना था और जो कानूनी खर्चे थे उससे कम कंपनी को मुक्ति मिली है और हम कह सकते हैं कि जो फाइनेंशियल ग्रोथ है इसमें कंपनी को अच्छी खासी बचत हो बचत होगी और इस बचत का जो फ़ायदा है एक इन्वेस्टर्स को भी मिलेगा। कहने का मतलब साफ है कि भाई कंपनी के खर्चे कम हो गए हैं तो कंपनी के जो क्वार्टरली परफॉर्मेंस है उनमें हमें अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिल सकती है। दूसरा, कंपनी व्यापार पे ध्यान देगी और मैं पहले भी बता चुका हूँ, कानूनी झगड़ों से मुक्त होने के बाद कंपनी अब अपने व्यापार पे ध्यान देगी। और हम ये भी कह सकते हैं कि समझौते की घोषणा के बाद शेयर की कीमतों में वृद्धि हुई है और इससे कंपनी में एक उछाल आएगा और इन्वेस्टर्स भी इस कंपनी को जानेंगे। जैसे कि आज मैं इस कंपनी के बारे में बता रहा हूं तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स इस कंपनी को भी अब नज़र में रखना स्टार्ट कर देंगे। बट हमें समझना चाहिए कि भाई बेसिकली कंपनी फंडामेंटली कैसी है। आप क्लियरली देख सकते हैं चौदह हज़ार करोड़ के आसपास की कंपनी है, या हम बोलें चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ की कंपनी है और कंपनी के ऊपर जो कर्ज है वो बिल्कुल नहीं है। 0.02 का डेट टू equity है, अच्छा खासा हम कह सकते हैं कर्ज फ्री कंपनी है। स्टॉक भी बहुत सस्ता मिल रहा है। Return on capital employ, return on equity के मामले में थोड़ी कमज़ोर है। पाँच साल में कंपनी ने कुछ सेल नहीं करी है, लेकिन फ्री कैश फ्लो अभी भी कंपनी का पॉजिटिव है। क्वार्टरली परफॉर्मेंस की बात करें तो ओपीएम परसेंटेज पहले के हिसाब से बढ़ा है। पीएनएल की बात करें तो हर सालाना कंपनी जो ग्रोथ दिखा रही है उसमें भी तेज़ी हमें नज़र आ रही है। फिलहाल मार्च 2024 में तो कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट में डाउनफॉल ही किया है। इन्वेस्टर्स को देखें तो प्रमोटर्स तो बिल्कुल भी इस कंपनी में नहीं है। एफआईआई पहले 57 परसेंट हुआ करते थे, लेकिन घटते घटते आज सिर्फ 18 परसेंट ही रह गए हैं। हाल ही में लगभग तीन महीने में फिर से 19 परसेंट से घटकर 18 परसेंट पे आ गए हैं F I Is. Mutual funds की बात करें तो पहले 15 परसेंट थे, फिर आज घटते घटते 22 परसेंट, फिर आज टोटली 22 परसेंट के आसपास हैं। बीच में बढ़े भी थे लेकिन फिर से घटकर 22 परसेंट पे रुक गए हैं। तो एफआईआई थोड़े बहुत एक्स्ट्रा हम कह सकते हैं कि हैं इस कंपनी में। बाकी तो ना ही प्रमोटर्स हैं और ना ही एफ I Is हैं, सिर्फ म्यूचुअल फंड्स ने ही इस कंपनी में थोड़ा बहुत पैसा लगाया हुआ है। यहाँ पर गाइज हमें ये देखने को मिला कि भाई बेसिकली चल क्या रहा है। अब हम एनएससी के ऊपर देखेंगे कि डेटा क्या दिखा रहा है हमें। एनएससी तो कहता है कि भाई जो ये कंपनी है zee entertainment, इसमें जो सेल क्वांटिटी अगर आप देखोगे तो लगभग 70 लाख के आसपास है और जो बाय क्वांटिटी है सिर्फ 32 लाख के आसपास है। अभी भी सेलर्स ज़्यादा एक्टिव हैं, लोग बेच रहे हैं, अच्छा खासा प्रॉफिट मिल गया है। भाई प्रॉफिट तो बुक करेंगे ही वो लोग, इसीलिए यहाँ पर सेलर्स एक्टिव हैं। प्री ओपन मार्केट कहती है कि भाई ये स्टॉक अगर अच्छा परफॉर्म करता है तो एक सौ इकतालीस रुपये तक जा सकता है, लेकिन स्टॉक ने इतना अच्छा परफॉर्म किया कि सीधा एक सौ पचास रुपये पे चला गया है। तो प्री ओपन मार्केट तो यहाँ पर फेल हो जाता है। हिस्टोरिकल डेटा में भी हमें कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिला है, लेकिन जो ये न्यूज़ है इस न्यूज़ का इम्पैक्ट कंपनी के शेयर प्राइस पे पड़ा, तो मुझे लगा कि भाई क्यों ना आपको ये न्यूज़ भी शेयर करनी चाहिए। कैसी लगी ये न्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। बस एक बात बोलना चाहूँगा कि किसी भी तरह का कोई बाय सेल होल्ड रिकमेंडेशन आपको बिल्कुल भी नहीं है, ना ही कोई फाइनेंशियल एडवाइस है। ये वीडियो मैंने टोटली न्यूज़ और अपडेट के पर्पज़ से बनाई है, तो इस वीडियो को ऐसे ही लीजिए। बाकी गाइज मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.